स्री प्रताफ सिंग बाजवा जी पंजाबी में बोलेंगे थेंक यू चेहाबन साहर आज मैं विशेष्ट और समुचे जगदे वेचे जड़े साड़े पंजाबी वीर पंजाबी दे वेचे अपने नमाइन दे दी गल सुनना चान देने उनानू संदेश हिंदोस्तान दी पार्लिमेंट तो पंजाबी वेच देना चानना चेर्मेंट साब जदो वी सेप्टेंबर नू एसे ही हाउस दे वेचे एक कनून नू पास करन दी जड़े अग्रिकल्चर दे साड़े बिल हैने उना नू पास करन दे यह थे बहस चल रही सी मिनू मान है मेरी पार्टी इंडिन नैशनल कांग्रिस ने मिनू मौका देता ऐस ए लीड स्पीकर गल करन दा मैं ओस टाइम भी यह गल्दा जिकर कीता सी के जड़े बिल ने एक किसाना दे डेथ दे वारंट से ते कोई भी जड़ा हिंदोस्तान चे रेंड वारा मेरा वीर है ओ किसाना दे डेथ वरंटा दे दसकत नहीं करेगा तुसी वेको तुसी ओदों गल नहीं मननी साड़ा हक सी सारी ओपोजिशन मंग दी सी के बुनियादी हक जड़ा कॉंस्टिचूशन ने देता है सानू डिवीजिन दा ये थे वोटिंग कराई जाए तो अड़ी ओस टाइम भी जड़ी सरकार दी मंचा सी और सही नहीं सी तुसी तोके दे नाल तुसी तोका तड़ी दे नाल जल्दी दे वेचे कनून बनाना चान दे सी क्योंकि कुछ जड़े अमीर आदमी सी वड़े कॉर्पेट हाउसे सी उन्हों तुसी बेनफिट देना चान दे सी तुसी काला सी कुरोना दे वेचे में नो हरानी है सारी दुनिया जूज रही है कुरोना दे नाल साड़ा देश जूज रहे कुरोना नाल दो वक्त दी रोटी गरीब लोकानों नहीं मेल रही साड़ी माइगरेंट लेबर वचारी पैडल साइकल है बिहार उत्राखंड यूपी वाल जा रही है गर्वर्मेंट को कोई परबंद नहीं होना नो वापस कलन दा ओस टाइम एक चोर दर्वाज़ दे जरीए बैक डूर दे जरीए और निंसे दी रूप दे विच ए लेके आए ये मिनों पहले दसे सरकार ए और निंसे लेंदी लोड की सी जैसे कातर साल बछतर साल इना कनूना दी इंतजार कर सकζेशी ते शे मिने होर क्यों नहीं सेखीती जासा है ते इससे गल कार नाज मोधी साब तो अड़ी सरकार ते पंजाब दे हरयाने दे वेस्टन यूपी दे राजसदां ते बार दे कसाना दा फेत नहीं रही है एकिन किसे प्लिटिकल पार्टी दे आज जिन्हें किसे लीडर दे कैंते लोक नहीं आए एक जानन दोले ने हर करदे वेच अपने आप लोका ने अपने ट्रेक्टरावच डीजल पाया हर पंजाब दे किसान ने फी एकड़ पंसो रुपया कठा करके एस सारे किसान यूने दे उननी सो कतर दे वेच बंगला देश दी लड़ाई दे वेच असी तर्यानवे हजार पाकस्तानियानू ऐस वार प्रिजनस ले आज दो साल असी ओना नू रोटी विदिती पानी डेता बैडिंग विदिती रोजिंग भी दिती आज असी अपने पिसान भीरा नू भीजली कर देती आज असी इंटरनेट कर देता है असी आज जो ना तो पानी कर देता है असी यो थे तवारा बाब्ड वायर जैन लगा देती है जिस्साँ उननीज सो सथ देवेच बर्लिन वार बनाई जा रही है एक वार प्रिजन बढ़ाया जा रहे है अफसों से ना कहना पहिता है दुनिया दी सारन वड़ी डिबाक्रसी है एक चीज़ा अफगानस्तान वेच वेखिया सी एचीज़ा इराक देवेच सदाम हसाइन दे वेले आज जिली दे बादरा थे भीटिया ने तुसी हो थे और रूब देता है जसना आ काल बारा पार्टिया दे लीडर गाजी पुर गए पुलीस ने अंदर नी जान देते हैं एकिस किसम दी डिमोकरिसी इंडोस्ता पार्लिमेंट सेशन इन उपरेशन होए तुसी पार्लिमेंट लीडर्स नो था जान दी जाज़त ना दो इन्हों असी डिमोक्रिसी कहिने तुसी कहिन दे साथे ते विश्वाश करो मैं तानु एक स्वाल पुछना चाना चेर्मेंट साथ तो अड़े जरीए सरकार नूँ तो अड़े अग्रिकल्चर मंतरी जी ने गल कहिए ये डेड़ साल वासे ऐसी एक कनून राखवे रख देने है इन अबाइस से रख देने है मिनु एस गल्दा फरक दसो वापस लेंदे वेचे ते राखवे रख़ें चा फरक की है मैं टेकनिकली ये बात पूछता हूँ अगर आप ये कनून को इन इम्बेरिंस रखते हूँ उसका मतलब देड़ साल के लिए ये कनून वापस होगे अगर ये वापस होगे तो भाईया क्या आप अकेला बूछ का सवाल बनाये बैटे हो किसान माफ़ी मांगएगा तब हम मानेंगी आप ये बात कहने को तयारो हम अपने इन कनून में तर्मीम करने को तयार है ऐसी तर्मीम करनों तयरोदा मतलब है कनूना वेच व्टी कमी है आपने खुद कबूल किया इसमें बहुत सारी कमी है अगर कमी है तो वापस क्यूं नहीं लेते और मैं मोदी जी को ये गुजारश करूंगा मोदी साथ तौडी कांग रस्ते नाज ते कोई दावत हो सकती है तौडी ऑपसीशन पार्टी है ना दावत हो सकती है हिंदोस्तान दा कसान ते ओजने तोनुग वोटा पाके कामयाब कीता है तौडी हो दे ना किये दावते परदान मंतरी जी आज जा मुका है दूजी वार तुसी परदान मंतरी बने हो आज ये मुका स्टेट्समेन बने दा स्टेट्समेन आज ये तौडी को मुका है को और फिर सरदार पटेल वारी जगा लेंदा ओभी गुजराद दा एक पुतर सी जिन्हों लोक वलो पाई पटेल वार सरदार दे टाइटन ना जान दे आज ये तो अड़े को मौका है आओ चलो मैं तो अड़े नाल चलना चलो सिंगू बॉर्डर किसान ये तो अड़े नारे ना मारंगे को मैं तो अड़े बेनफिट वाँ से लेकि आया सी ये तुसी नहीं कबूल दे अगर आप समझते हो ये आपके हके नहीं है भाई मैं वापस लेता हूँ इसमें आपका बड़ा पन होगा दिर्याद दिली जो लीडर होता है वो उसका सीना भी उतना बड़ा होना चाहिए दिर्यादों ने होना चाहिए उसको दिर्याद दिली दिखाईए आज आपको स्टेट्समेंट बनने की जरूरत है जिस धंग से आपने इस पार्लिमेंट को जो हिंदोस्तान की सबसे मैं सहमता हूँ एक सबसे बड़ा फेट है जिस हाउस पर वहां हमारा जुमूरी हक नहीं दिया आपने दिवीजन नहीं कराई उसका मतलब था आपको जल्दी कौन सी बात की आप मैं मैं अपड़े पंजाब स्टेट दी गल करना जहाँ सब स्टेक्चित्री बॉडी है तो अड़ी जीएस थी पिछले दस मीने अदा अथ हजार क्रोड पे या पंजाब देना नहीं देता तो अड़ा फेट असी किस तरह करिए तो अड़ा यकीन असी किस तरह करिए रूरल डिवल्फमेंट फंड पंजाब दाडी एफ जो बुनियादी क्योंकि जो फसल पंजाब की अजन्सी खरीती है फूड कॉर्परेशन अफ इंडिया हम क्योंकि अपने कसान को टेक्स नहीं करते हैं स्टेचिटरी है गर्वर्मेंट नो देनी बंदी है साड़ा तेन परसेंटों कटा के एक परसेंट कर देता है तुसी कहें तो पंजाब दे लोग तो अड़े ते फेट कर किस तरह फेट कर तुसी दुश्मना वाड़ा कम साड़ेना कर रहे हो मैं खोर करना चाना इस हाउस ने में ये नमी हिस्ट्री नहीं गुलाम नभी इजाज साब ने बहुत खूबसूरा टंगना दस्यासी अंगरेजा ने खिलाफ ब्रिटिश गर्वर्मेंट के खिलाफ देव गोड़ा जी छे साथ बड़ी मूव्मेंट हुई अग्रिकल्चर जिसको लीड महात्मा गंदी वलबाई पाठल साब करते रहे और सभी सभी जगह पर ब्रिटिश को अपना पैर पीछे खीचिना पड़ा और जीमीदारों की बात माननी पड़ी तो ये मैं गुजारिश करता हूँ पगड़ी समाल जटा आज से एक सौ साल पहले शीदी आजम भगज सिंग के ताया और उनके पता ने ये अंदोलन शुरू किया था और हमारे दिपिंदर सिंग घुड़ा जो बैठे हैं इनके ग्रेट डैन्ट फादर वो भी इस मुव्मेंट में साथ है चोदी मातु राम दी उस मुव्मेंट में भी तीन कनून ही आये था जैसे आप तीन लेकर आएं नौ महीने मुव्मेंट चली और अंग्रेजों को भी अपने घुटने टेकने पड़े गोडे टेकने पए मैं के एस पुट्र सदन दे विचो कहना चाना यही जिकर सा सुखदेव संग तीन साने कीता है लाल के लिए दे उते हैं जो कुछ होया अच्छा भी जैनुवरी नौ सानू बड़ा अफसोस सानू बड़ा दुख है अज़े पंजाबी अज़े सिक्ट आइ किंडेम दट लिए अफसी नेशनलिटी नास काओ नेशनलिजम साड़ा हर एक बच्चा हर महीने नेशनल फ्लैग में लिपट कर हर महीने पंज़ाब और हर्याना काता है आप हमें नेशनलिजम सिखाएंगे भाई आप उनको खालस्तानी कह रहे हो जो लाल किले की क्योंकि बहुत सारे लोग हिस्टरी नहीं जानते हमारे नौवे गुरू गुरू तेग भादर महराज गुरू तेग भादर जी ने किसके लिए शहादत दी थी उन्होंने शहाद जिनाई उतारता है तलवार के ताकत के साथ वो हमें कनवर्ट करता है हमारे धर्म को तबदील करता है आप इन्पटीशन हमारे साथी जैसे कोई वकील लेकर जाता है वो इन्पटीशन लेकर औरंजेब के पास है औरंजेब ने इसी लाल के लिए से जिसका आप जिकर करते ह इसी लाल के लिए से ये कहा जो पुटीशन लेकर आए इसका सर कलम कर दिया लिए वहाँ उनका उनकी शहादत हुई और उनकी शहादत की याद में जो सीज कंसाब सीज कहते हैं गले को उनकी याद में सीज कंसाब गुर्दवरा जो खड़ा है वो हमारे हिंदू, ब्राह्मन, कश्मीरियों की वज़ा से ये शहादत हुई और आप हमें खालस्तानी कहते हैं मेरे अपने पिता जो फॉर्बर मिनिस्टर थे पाँच लोगों के साथ पंजाब में 1987 में उनकी शहादत हुई मेरे अपने बड़े भाई जो ब्रिगेडिर हैं इन्डिन आमी के रिटाइड, ये वोज दी वान, वोज कमांडिंग दी 192 माउंटन ब्रिगेड, जिसने देश के लिए एक टाइगर हिल जीती है ये वोज कमांडिंग 192 माउंटन ब्रिगेड, आप हमें खालसता नहीं कहते हैं, आप हमें कहते हैं आप हमें कहते हैं एंटी डैशनलिस्ट हैं ये लोग, और मैं ये चाहूंगों दी फ्लॉर अफ दी हाउस, आई डिमांड के इधर एक सुप्रीम कोड का सिटिंग जज ट इल्ली के इर्दिगेड जलूस जो एक पुलीस के साथ और आठ वजे कुछ शिरारती एलिमेंट्स को ये इशारा कर दिया गया, कि जो आपको दिया हुआ रूट है, उस पर चलने की जरूरत नहीं आप तोड़ो, इस रूट को बेरिकेडिंग तोड़ो, सीधी आई टियो आई टियो पर पहुंचो, आई टियो से लाल किला तो बहुत सारों ने देखा है नहीं था, और एक ये भी बात मैं हाउस में बताना चाहता हूँ, भाईया ये लाल किले जिसकी आप बात करते हो, ये जिस आपका पता मुगल राद में ये स्तापत हुआ है, और तीन सौ साल पहले जो गुरु तेक बहादर जी की कुरवानी है, उसके बाद गुरु गोबंद सिंग महराज, उनके दो बड़े सहबजादे शीहीद हुए, छोटे दो सहबजादों को सिंदा दिवारों में चिंदिया गया, अगर गुरु गोबंद ना होते, इस देश की एक शकल ही औ होते हैं, आप हमें कह रहे हो, किसी को घडार कह रहे हो, किसी को आप एंट्री नेशनल कह रहे हो, पहले सोचने हो, और ऐसा मैं गुजारश करना चाहूंगा गुरुवर्मेट, ऐसा काम मत करूँ, दो दोस्ट, दुश्मन हमारे बहुत हैं, जो हमारी फॉर्ण पॉलिसीज हैं, आप पाकस्तान को तो छोड़ी दीजिए भाई, सारा एरे वर्ल्ड आपके खलाफ, चाइना आपके खलाफ, रशिया आपको उल्ड चल रहा है, जाकर आपने वोड ट्रम्प की मांगी, बाइडन आपके खलाफ, वो आपके साथ भाई कोवन है, अगर कुछ आपके नेशनलिस्ट होके, आप उनको भी तोड़ना चाहते हो, उनको भी ड्राना चाहते हो, उनको भी धंकाना चाहते हो, ये कमीली चलेगा, और पंजाबी और सिक्ष विशेष्ट और, प्यार से, तो बात आपकी मान सकते हैं, डर से, ड्रावे से, बंदूग से, तोप से, ये सारी हिस्तरी ही शाहदत की है तो मेरी गुजारेश यह ब्लैक लॉज वापस ली दिये यह काले कनून वापस ली दिये परदान मंतरी जी आप कहते हो मैं एक कॉल वे हूँ भाई किसी के पास आपका नंबर है किस के पास आपका नंबर है आप क्यों नहीं इन किसान जथे को ये मेंबर्स ऑफ पार्लिमेंट इनको साथ लेकर चलिए हम चलते हैं आपके साथ आपके जैद्या कार के वहाँ नारे लगवाएंगे आप इन कनूनों को वापस ली जी आप देड़ साल के बाद नए कनून लाइए सिलेक्ट कमेटी बे भेजिए जितने स्टेक होल्डर्स हैं किसान जथे बंदिया हैं किसान हैं मेंबर्स ऑफ पार्लिमेंट हैं चीफ मिनिस्टर हैं हमारे अगरिकल्चर साइंटिस्ट हैं उनको कहिए खेती के लिए किसानों के लिए कौन सी सबसे बेतरी कनून है कॉर्पेट्स के लिए नहीं कॉर्पेट्स को हम बेनिफिट नह लाओ हम आगे होकर आपकी बद्द करेंगे आओ एक नई इत्यास की सिर्जिना करें मैं इतने ही कहता हुआ एक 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 बस मैंने किसानों के लिए पंजाब के किसानों के लिए एक छोटी सी कवता लिखिये वो पढ़कर अजादर ले लूँगा के इंदेने चीर देने पहाड हुंदा जिननों जिनून रे के मंजला तो दूर किते मिलदा है सकूं हार देनी हुंदे मर्द दले बस हौंसला बना के तुसी कसान वीरो रखे हो असी जतंगे जरूर जंग जारी रखे हो जैहिंद जैजमान जैकसान तवाह गुर जी का खाथा दनेवाद परटाब सिंग बाजवाजी तुसी अपनी बाशा विच बोरिया धन्यवाद